नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूं आपकी वही अंजलि। अपनी हर सांस में आबाद किया है तुमको, ऐ मेरी जाना बहुत याद किया है तुमको। मेरे जिंदगी में तुम नहीं तो कुछ भी नहीं, अपनी जिंदगी से बढ़कर प्यार किया है तुमको। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज इनका बर्थडे है, एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए शुरू करते हैं। रिश्ते वो नहीं जिसमें रोज बात हो, रिश्ते वो नहीं जिसमें रोज साथ हो, रिश्ते तो वो हैं जिसमें कितनी भी दूरियां हो लेकिन दिल में हमेशा उनकी याद हो। कांटों पर चलकर फूल खिलते हैं, विश्वास पर चलकर भगवान मिलते हैं। एक बात हमेशा याद रखना, सुख में सब मिलते हैं लेकिन दुख में सिर्फ भगवान मिलते हैं। अगर आपके पास सब कुछ है तो हर कोई आपका साथ देने के लिए तैयार रहेगा, लेकिन जब आप पर मुसीबत आएगी, दुख आएगा, तब भगवान के अलावा आपका कोई साथ नहीं देगा। वक्त और हालात सदा बदलते रहते हैं, लेकिन अच्छे रिश्ते और सच्चे दोस्त कभी नहीं बदलते। कोई भी व्यक्ति हमारा मित्र या शत्रु बनकर संसार में नहीं आता। हमारा व्यवहार और शब्द ही लोगों को मित्र और शत्रु बनाते हैं। जो आसानी से मिल जाता है वो हमेशा तक नहीं रहता, और जो हमेशा तक रहता है वो आसानी से नहीं मिलता।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली जो रंग रहने वाला है वो रहेगा आज के लिए ब्लू कलर, यानी कि नीला, और लकी नंबर बन रहा है आज के लिए नंबर छः। तो आज आपकी जीत की वजह से परिवार में तनाव हो गया, यानी कि जिद मत कीजिएगा प्लीज़। आप परिस्थितियों को अपने ही नज़रिए से देख रहे हैं, दूसरों का नज़रिया देखने का प्रयत्न कीजिएगा, फिर आप जिद नहीं करेंगे। पैसों से जुड़े योजना सफल होंगी। आर्थिक प्रगति की वजह से फैसला लेने में ज़्यादा आत्मविश्वास महसूस होगा। काम करते समय आपको ध्यान रखना होगा वक्त का, स्पेशली कि कहीं वक्त जो है कहीं यूं ही बीत ना जाए काम करते करते। आपको अपने लिए भी पर्सनल टाइम निकालना चाहिए। वरिष्ठ अधिकारी आपकी परीक्षा ले सकते हैं, इसीलिए जो है अपने काम को ईमानदारी से कीजिएगा तो बेहतर रहेगा। अगर आप जो है आप में से कुछ लोग जो हैं अपने पिता या बड़े बुजुर्ग के साथ रह रहे हैं तो आपको उनकी मदद मिल सकती है, जिससे कि आपके काम में और भी बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। साथ में अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करना चाहते हैं तो वो भी बढ़िया रहेगा आज के दिन। धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविधियों में रुझान आपका बढ़ेगा। किसी ज़रूरतमंद की मदद करने से आपको बहुत ही हद तक आत्मिक शांति मिलेगी, और होनी भी चाहिए क्योंकि इससे तो भगवान भी खुश होते हैं। किसी शुभ चिंतक का आशीर्वाद और शुभ मनोकामनाएं आपके लिए वरदान साबित हो सकती हैं।
आज आर्थिक मामलों में काफ़ी सूझबूझ और सोच समझ कर ही विचार कीजिएगा, फैसला लीजिएगा। किसी प्रकार का विश्वासघात या धोखा हो सकता है आपके साथ। अपना कोई भी प्लान किसी के सामने सार्वजनिक ना करें। और हाँ, अपनी इंपॉर्टेंट वस्तुओं को बहुत ज़्यादा संभाल कर रखिएगा, क्योंकि आज जो है सितारे कहते हैं कि उनके खोने का डर बन सकता है। आज आप अपनी, आपकी जो क्षमता है उसको परखने वाला दिन है। आज किसी भी विषय में जल्दी हार मत मानेगा। अरे डटकर सामना कीजिए, आप ज़रूर कर पाएंगे, आप किसी से कम नहीं हैं। और हाँ, ना ही किसी की बातों को अपने मन के हिसाब से करने की जिद करें। विचारों की सरलता और सहजता से काम में आपको सफलता मिल सकती है। पॉजिटिव विचार बेहद ज़रूरी हैं आज के दिन। परिवार के साथ जो है संबंध काफ़ी बहुत ही मधुर बनेंगे। अपनी मानसिक अवस्था को और भी ज़्यादा बेहतर बनाने का प्रयास करना होगा आपको, जारी रखिए। जीवन शैली में आया बदलाव और नए व्यक्ति से हुआ परिचय आपको सफलता दिलवा सकता है और ये सफलता आपकी जो है किसी भी क्षेत्र में हो सकती है, चाहे वो आपकी स्टडी है या आपकी जो है आप पैसा वगैरह कमाते हैं जॉब करने के लिए, कहीं भी आपकी मदद हो सकती है। साथ में आज जो है बड़े भाई से आपको किसी तरह की मदद मिल सकती है आज के दिन। अगर आज आपके दिन कोई एक्स्ट्रा काम करना चाहते हैं बिजनेस के साथ साथ तो वो भी कर सकते हैं, उसमें भी आपको बहुत ही फ़ायदा देखने को मिल सकता है। आज आप किसी रुके हुए काम को पूर्ण रूप से संपन्न करने में सफल रहेंगे। बेहतरी के लिए आप कुछ पॉजिटिव बदलाव लाने के विचार बनाएंगे। आप ऐसा सोच सकते हैं कि क्यों ना आज ऑफिस के जो है रंग ढंग को बदला जाए। आपके विनम्र स्वभाव की वजह से सगे संबंधियों और समाज में आपका स्थान बन सकता है। किसी नज़दीकी व्यक्ति से अचानक ही किसी मुद्दे पर बहस हो सकती है। शांति बनाए रखिएगा। अपनी गतिविधियों और योजनाओं के बारे में किसी से चर्चा मत करें। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और करियर की। तो आज अपने कार्य क्षेत्र में अपनी गतिविधियों में और भी ज़्यादा सुधार लाने का प्रयत्न कीजिएगा, लेकिन डील करते समय आपको बहुत ही चौकन्ना रहना है। थोड़ी सी लापरवाही या सावधानी या फिर कोई गलती का बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है आपको। नौकरी में कोई तरक्की मिलने की उम्मीद नज़र आ रही है। नौकरी वालों के लिए दिन बहुत ही बढ़िया नज़र आ रहा है। इसके साथ ही आज आर्थिक उन्नति भी होगी, आपको बहुत ही अच्छा फ़ायदा हो सकता है, पैसा मिल सकता है। आज के दिन खर्चा थोड़ा कम भी हो सकता है और आमदनी उससे ज़्यादा देखने को मिल सकती है आपको। साथ ही में आज कार्यक्षेत्र में मरम्मत व रंग रोगन से संबंधित कार्यों की योजनाएं बन सकती हैं। युवा वर्ग को अपने कैरियर से रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट सूचनाएं मिल सकती हैं। साथ में आज कमीशन से रिलेटेड जिनका व्यापार है उनमें सफलता मिलती नजर आएगी। और हाँ, साथ ही में आज आज करियर में जो है काफ़ी तरक्की होते हुए नजर आ सकती है आपको। जो लोग जो जॉब ढूंढ रहे हैं उनको आसानी से जॉब मिल सकती है, उनके लिए रास्ते खुलते नजर आएंगे।
इसके साथ ही जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट्स को भी बहुत हद तक फ़ायदा मिल सकता है। लेकिन हाँ, अगर आप जो है फोकस नहीं करेंगे अभी पढ़ाई पर तो आने वाले दिनों के एग्ज़ाम में आपको निराशा हाथ लग सकती है। इसलिए आपको जो है ज़्यादातर समय अपनी स्टडी को देना चाहिए, ये ज़्यादा बेटर रहेगा। चलिए हम आगे बढ़ते और बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ कहती है कि आज विवाह से रिलेटेड कई चीज़ों के जो है आपको प्रभाव पड़ सकता है। विवाह से रिलेटेड यानी कि जीवन बदल सकता है आपका। आप बड़े उत्सुक रहेंगे कि जल्दी से जल्दी मेरी शादी हो जाए और मैं अपने पिया के साथ या फिर अपनी पत्नी के साथ रहना शुरू करूं। आप ऐसा सोच विचार बना सकते हैं आप अपने मन में। आपको जो है आज के दिन ये सलाह दी जाती है कि ऐसे रिश्तों से दूर रहिएगा, रिश्तेदारों से जो कि आपकी गृहस्थी पर ध्यान देते हैं ज़्यादा। यानी कि अगर आप शादीशुदा हैं और जो तीसरा बंदा है वो आपके घर गृहस्थी में कुछ मामलों में ज़्यादा ही नोकझोंक कर रहा है तो आपको जो है इस चीज़ पर पूरा पूरा ध्यान देना होगा, क्योंकि अगर ऐसा चलता रहा तो आप दोनों में जो है दिक्कतें हो सकती हैं, दूरियां बढ़ सकती हैं, तो ध्यान रखिएगा। आज पार्टनर में तनाव जो है सुलझने का दिन है, यानी कि तनाव जो है जो चल रहा था उसमें आपको बहुत ही हद तक जो है फ़ायदा देखने को मिल सकता है। आप दोनों में आपसी प्यार बरकरार बना रहेगा। फिर से पार्टनर से भी आपसी तालमेल बना रहेगा, बहुत ही बढ़िया है। और घर का वातावरण आज वातावरण खुशनुमा बना रहेगा। जीवन साथी के साथ संबंध भी मधुरता से आप स्पेंड कर पाएंगे। बहुत ही अच्छा आज योग बन रहा है, स्पेशली आज लव लाइफ वालों का लव लाइफ के लिए बहुत ही बढ़िया दिन है। अगर आप अपनी जो बात है घर वालों से करते हैं कि हम शादी करना चाहते हैं तो यकीन मानिए वो आज जल्दी ही मान जाएंगे। बस आपको थोड़ा सा यत्न करना है, बाकी सितारे आपके साथ रहेंगे। चलिए आगे बढ़ते हुए बात करते हैं स्वास्थ्य की। तो स्वास्थ्य कहता है कि अपनी दिनचर्या को आपको बैलेंस बनाकर रखना होगा। बदलते मौसम के साथ नकारात्मक प्रभाव का असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। हल्का खाना खाइएगा। स्वास्थ्य बाकी लोगों का तो ठीक ही है, एक्टिवनेस बनी रहेगी। प्राणायाम से विचारों का संतुलन बना रहता है, तो प्राणायाम जरूर कीजिएगा, स्पेशली कपालभाति और अनुलोम विलोम। आज मौसमी बुखार आपको हो सकता है, तो दिनचर्या को ठीक रखिए। आज आपके लिए विशेष उपाय रहेगा कि आज आपको जो है सबसे पहले अपने घर के बड़े बुजुर्गों का ख्याल रखना है, ये सबसे चीज़ इंपॉर्टेंट है। और उनकी हर चीज़ का ख्याल रखिए, उनको क्या चाहिए वो चीज़ उनको ला कर दे। अगर घर वाले बड़े जो बुजुर्ग खुश रहेंगे तो यकीन माने भगवान भी आपसे खुश रहेंगे। तो यही सबसे अच्छा उपाय है आज आपके लिए। तो दोस्तों अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।